ठीक है गाइस, तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं OSI Model के बारे में। और अगर आप लोग को networking basics अच्छा करना है अपना, तो ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपके मन में कभी ऐसा सवाल आया है कि कैसे हम लोग जो मैसेजेस करते हैं वो हम लोग के एक दूसरे से दूसरी जगह पे चले तो जाते हैं, लेकिन बीच में क्या होता है, यहाँ से मैंने मैसेज भेजा और दूसरी जगह गया, इसके बीच में जो प्रोसेस होता है ना, हम लोग उसको डिटेल डिटेल में जानेंगे, लेयर वाइज लेयर जानेंगे, कैसे कैसे काम करता है सब कुछ। So let's start the video. तो मेरा आई कॉन्टैक्ट कभी कभी नीचे शिफ्ट हो सकता है क्योंकि मेरा जो प्रेजेंटेशन चल रहा है वो नीचे ही चल रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं OSI Model से। OSI Model हमारा होता है, OSI Model हम लोग बेसिकली क्या होता है ना, हमारा ये एक थ्योरेटिकल मॉडल होता है जो कि हम लोगों को बताता है कि कैसे से कैसे सारे के सारे डेटा जो ट्रांसफर होते हैं, जो प्रोसेस होता है बेस, मतलब शुरू से लेके एंड तक का प्रोसेस, हम लोग जो एप्लीकेशन लेयर में जो बंदा बैठा हुआ है, जो हम लोग एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, वहां से लेके और फिर वायर्स तक सारे कनेक्शंस कैसे पहुंचते हैं, वायर्स के थ्रू फिर दूसरे कंप्यूटर्स तक कैसे पहुंचते हैं, इसका जो एक एक पार्ट होता है ये डिस्कस करने में हम लोग का हेल्प करता है OSI Model. OSI Model का फुल फॉर्म होता है हमारा open system interconnection, open system interconnection. और ये जो होता है सेवन layers में डिवाइडेड होता है, ठीक है। ये सेवन layers क्या होते हैं, ये सारे सारे layers हम लोग अलग अलग layers में डिवाइडेड होता है क्योंकि ये सारे layers अलग अलग काम करते हैं और पूरी तरह से कंबाइन करके फिर ये हमारा पूरा एक कनेक्शन बनाते हैं, ठीक है। सारे layers एक साथ कंबाइन होकर पूरा एक कनेक्शन बनाते हैं। तो ये जो layers होते हैं ना, ये हमारा टॉप लेयर से लेकर बॉटम तक होते हैं। जो हम लोग का सबसे ऊपर लेयर होता है वो हम लोग का एप्लीकेशन लेयर होता है, टॉप लेयर हम लोग का एप्लीकेशन लेयर होता है जिसको लेयर सेवन बोलते हैं, ठीक है। तो लेयर सेवन हमारा होता है एप्लीकेशन लेयर, ठीक है, जो टॉप, ये टॉप लेयर पे होता है जो हम लोग को दिखता है। ये इस लेयर पे सारे एंड यूजर्स होते हैं। इस लेयर पे हम लोग को यूट्यूब जो होगा हम लोग को इसी लेयर पे हम लोगों का दिख रहा होगा, ठीक है। तो इससे ज़्यादा कुछ होता नहीं सेवन लेयर, हम लोग इस डिटेल में डिस्कशन हम लोग बाद में करेंगे, अभी हम लोग बस ओवरव्यू देख रहे हैं सारे layers का, ठीक है। हम लोग लेयर बाय लेयर सारे layers पढ़ेंगे। उसका हमारा आता है सिक्स्थ लेयर। सिक्स्थ लेयर होता है ये जो होता है डेटा को यूजेबल फॉर्मेट में इनक्रिप्ट करना और फिर कंप्यूटर के लिए डीक्रिप्ट करना, ये काम तो हमारा होता है लेयर सिक्स का, जो कि हमारा होता है प्रेजेंटेशन लेयर। प्रेजेंटेशन लेयर का मतलब ये प्रेजेंट करेगा डेटा को, परोसेगा डेटा को, ठीक है। जैसे मैंने, हम लोग जैसे कंप्यूटर पे इंटरेक्ट कर रहे हैं तो ये जो डेटा होगा इसको कंप्यूटर रीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट तो करना होगा ना। जो कंप्यूटर रीडेबल फॉर्मेट क्या होता है, बाइनरी जीरो वन जीरो वन, ये हमारा बाइनरी होता है। तो ये हमारा कंप्यूटर रीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है और हम लोगों को भी ये हम लोगों को कंप्यूटर यूजेबल फॉर्मेट में और हम लोगों को ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट में, ये दोनों काम प्रेजेंटेशन लेयर हमारा करता है, ठीक है। फिफ्थ लेयर की बात करते हैं हम लोग, तो फिफ्थ लेयर होता है हमारा सेशन लेयर, ठीक है। ये सेशन को मेंटेन रखता है, जैसे मेरा कंप्यूटर किसी और कंप्यूटर से अगर कनेक्टेड है, जैसे मैंने किसी पे फोन को, मैं बेसिक एग्जांपल देता हूँ फोन कॉल्स का, ठीक है। जैसे मैंने किसी को फोन कॉल किया, फोन कॉल किया तो वो बंदा तो फोन कॉल उठा लिया। अब ये उठने के बाद, फोन कॉल उठने के बाद ये जो कनेक्शन है, ये कनेक्शन मेंटेन रहेगा। इन दोनों में जो मैं इधर बात कर रहा हूँ उधर वो बात कर रहा है, तो जो कनेक्शन मेंटेन रहेगा, ये काम होता है सेशन लेयर का। वो कनेक्शन को ब्रेक नहीं होने देता, कनेक्शन पे अटैक नहीं होने देता। इसी लेयर पे हमारा फायरवॉल्स काम करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग फोर्थ लेयर पे। फोर्थ लेयर होता है हमारा ट्रांसपोर्ट लेयर। ट्रांसपोर्ट लेयर होता है एक्चुअल में सारे प्रोटोकॉल्स इसी लेयर पे काम करते हैं। ये एक्चुअल में यहाँ पे इस पॉइंट, इसी लेयर पे डेटा ट्रांसफर होता रहता है, ठीक है। सेशन लेयर तो डेटा को इनक्रिप्ट करता है, डेटा को मतलब बचाता है ना फायरवॉल्स के थ्रू या फिर बाकी सारी चीज़ों के थ्रू। लेकिन ये जो होता है, ये लेयर जो है, ये हमारा एक्चुअल में ट्रांसपोर्टेशन यहाँ पे होते रहता है, ठीक है। इस लेयर पे हम लोग सीखेंगे ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है। फिर थर्ड लेयर पे, फिर थर्ड लेयर पे हम लोग आते हैं नेटवर्क लेयर। नेटवर्क लेयर में क्या होता है हमारा, यहाँ पे राउटिंग होता है, यहाँ पे फॉरवर्डिंग होता है पैकेट्स का। मान लो कि, कि कौन सा रास्ता सही है ये चुनना, किस रास्ते से हम लोग को जाना चाहिए और कैसे फॉरवर्ड होगा मैसेज हमारा। ये जो ये जो तरीका होता है इस लेयर पे हमारा होता है काम, थर्ड लेयर पे, नेटवर्क लेयर पे। एक्चुअल में आईपी एड्रेसेस जो होते हैं इसी लेयर पे काम करते हैं, ठीक है। उसका हमारा आता है सेकेंड लेयर। सेकेंड लेयर जो कि हमारा डेटा लिंक लेयर है, इसको शॉर्ट फॉर्म में डीएलएल बोलते हैं। डेटा लिंक लेयर क्या होता है, ये जो है डिसाइड करता है कौन सा पाथ लेना चाहिए हमारे नेटवर्क को, कौन सा पाथ लेना चाहिए, हाँ कौन सा पाथ लेना चाहिए। जैसे कि मान लो कि हमारा क्या होता है, वो तो ट्रांसपोर्ट लेयर डिसाइड करता था ना, नहीं, ट्रांसपोर्ट लेयर जो होता है कनेक्शन बनने के बाद डेटा को भेजता है, ठीक है, कनेक्शन बनाता है। ये जो होता है ये डिसाइड करता है हम लोगों का कौन सा पाथ लेना चाहिए। यही, यही होता है हम लोग का मैक एड्रेस का यूज, ठीक है। हमारा मैक एड्रेस जो होता है इसी लेयर पे काम करता है। लेयर वन का बात करते हैं। लेयर वन हम लोग का एक्चुअल Physical Layer जो हम लोगों को दिखता है। Physical Layer हम लोगों को दिखता क्या है, ये जो होता है रॉ स्ट्रीम डेटा का पूरा फिजिकल मीडियम में ट्रांसफर करता है। रॉ स्ट्रीम डेटा कहने का क्या मतलब है, एक्चुअल में जीरोस और वंस इसी, इसी लेयर पे ट्रांसमिट होते रहते हैं थ्रू द वायर्स। वायर्स के अंदर जो हमारा डेटा ट्रैवलिंग होते रहता है, या फिर through the air waves, optical waves, radio waves, ये जो होता है एक्चुअल में इसी जगह पे ट्रांसपोर्टेशन होता है और ट्रांसमिट होता है। एक्चुअल बिट स्ट्रीम यहाँ पे रन होते रहता है। तो ये हमारा ओवरव्यू हो गया है। इसके बाद अभी हम इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Physical Layer के बारे में। Physical Layer क्या होता है, तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारा Physical Layer।
Physical layer हमारा होता है, ये हमारा फर्स्ट और लोएस्ट लेयर होता है OSI Model का। इस लेयर में एक्चुअल में डेटा ट्रांसमिट होते रहता है, हमारा एक्चुअल में बाइनरी फ्लो होते रहता है। इसमें इसके बहुत सारे हम लोग यहाँ पर हम लोग फंक्शंस पे शुरू करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि हम लोग को इसमें ना ज़्यादा Physical Layer हम लोग क्योंकि चर्चा हम लोग कर चुके हैं पहले Physical Layer क्या होता है। तो फिजिकल के फंक्शन में पढ़ते हैं कि रॉ बिट जो होता है ये ट्रांसमिट करता है, ठीक है। रॉ बिट ट्रांसमिट करने का क्या मतलब हुआ कि ये जो है हमारा वन जीरो जीरो वन ये जो जो भी होता है, ये जो हमारा बिट्स होता है उसको एक्चुअल में वायर्स के थ्रू ट्रांसमिट करते रहता है। अब नंबर्स को वायर्स के थ्रू कैसे ट्रांसमिट करेगा? एक्चुअली में नंबर्स को ट्रांसमिट नहीं करता, ये सिग्नल्स को ट्रांसमिट करता है। जैसे मैं अगर मुझे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के थ्रू अगर मुझे ट्रांसमिट करना है तो मैं एक वायर जा रहा होगा, अगर मैं कोई लोअर वोल्टेज भेजता हूँ सीपीयू के पास तो उस कंप्यूटर उसको इंटरप्रेट, मेरा सीपीयू उसको इंटरप्रेट करेगा किस तरह से, प्रोसेस कैसे करेगा, वो जीरो की तरह प्रोसेस करेगा। अगर मैं हायर वोल्टेज भेजता हूँ तो वो वन की तरह प्रोसेस करेगा। और इसका एक फिक्स पैरामीटर होता है, ठीक है ना, हम लोग उस पर भी नहीं जा रहे हैं ज़्यादा, ठीक है। अगर आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं पता कि बिट्स क्या होते हैं, बाइनरी नंबर्स क्या होते हैं, तो आप लोग एक बार जाओ और एक बार देखो, क्योंकि Physical Layer जो होता है पूरा का पूरा इसी पे काम कर रहा होता है। हम लोग जो भी आगे प्रॉपर्टी पढ़ेंगे सब में बिट्स आएंगे, बाइनरी नंबर्स आएंगे, वे ये भी आता है। तो हम लोग यहाँ पे आते हैं, शुरू करते हैं हम लोग फंक्शंस के बारे में अब, ठीक है। बिट Transmission, सबसे पहला बिट बिट Transmission होता है। ये जो होता है रॉ बिट्स को ट्रांसमिट करता है जीरो वन को फिजिकल मीडियम के थ्रू सेंटर और रिसीवर सेंटर से रिसीवर की तरफ। ये यूज करता है encoding, इनकोड करता है डेटा को सिग्नल्स में। अब किसी भी तरह से इनकोड कर सकता है, जैसे मान लो कि मुझे इनकोड करना है, आ, मुझे जैसे मुझे इनकोड करना है इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में तो वोल्टेज के फॉर्म्स में होगा। मुझे अगर ऑप्टिकल सिग्नल्स में इनकोड करना है तो वो हाई फ्रीक्वेंसी लाइट और लो फ्रीक्वेंसी लाइट के बीच में होगा। अगर मैं हाई फ्रीक्वेंसी भेजूंगा तो उसको वन इंटरप्रेट किया जाएगा, मैं लो फ्रीक्वेंसी भेजूंगा तो जीरो इंटरप्रेट किया जाएगा। अगर मुझे रेडियो वेव्स के थ्रू भेजना है, रेडियो वेव्स के मीडियम में भेजना है तो रेडियो वेव्स में हमारा वेव्स जो होता है, वेविकल्स जो होगा वो हमारा लोअर और हायर हम लोग क्रस्ट और ट्रफ देखेंगे वेव्स में। तो ये सारी चीज़ें होती हैं हमारा जो क्रस्ट होगा, और क्रेस्ट ट्रफ नहीं पता आप लोगों को, जैसा लोअर जो एंड होता है वेव्स का उसको बोलते हैं ट्रफ, और जो हायर एंड होता है उसको क्रेस्ट, ठीक है। तो उन दोनों हम लोग हायर में हायर वाला जो पार्ट होगा उसको हम लोग देखेंगे वन, और लोअर वाले पार्ट को जीरो की तरह ट्रीट करेंगे। तो इसी तरह हम लोग का डेटा ट्रांसमिट किया जाता है थ्रू वायर्स, ठीक है, मतलब थ्रू वायर्स करो, रेडियो करो या ऑप्टिकल सिग्नल्स करो, इस तरह से होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, बिट Transmission के बाद हम लोग का आता है फिजिकल टोपोलॉजी। टोपोलॉजी ऐसा कि हम लोग जान चुके हैं ये सारे टोपोलॉजी इसी लेयर पे होते हैं, ठीक है। जो एक्चुअल डायरेक्ट कनेक्शन होता है लैपटॉप के, मैं हम लोग सारे टोपोलॉजी के बारे में एक, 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 एक एक करके धीरे धीरे बात कर चुके हैं हम लोग ऑलरेडी। तो ऊपर में आई बटन पे आप लोग को वीडियो दिख जाएगा, तो आप लोग उसके बारे में जाके वापस देख सकते हो और समझ के फिर यहाँ पे आ सकते हो, ठीक है। तो इसमें हमारा फिजिकल मीडियम यूज होता है, तो ये यहाँ पे जो लेआउट होता है कि किस तरह से सारे फिजिकल डिवाइसेस कनेक्टेड होंगे एक दूसरे से। जैसे मान लो कि मुझे एक यहाँ पे मुझे कंप्यूटर है, यहाँ पे कंप्यूटर, दोनों कनेक्ट करने का जो मेथड्स होते हैं ना, बहुत सारे मेथड्स होते हैं, आ, तो उन उन्हीं मेथड्स को हम लोग टोपोलॉजी बोलते हैं, फिजिकल टोपोलॉजी, ठीक है। और इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, तो आप लोग उसको जाके देख सकते हो, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं।
इसका हमारा आता है सिग्नलिंग, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सिग्नलिंग में क्या होता है, ये डिफाइन करता है कि डेटा कैसे फिजिकल मीडियम में ट्रांसमिट होगा, ठीक है। अब मान लो कि कैसे ट्रांसमिट होगा, जैसे मान लो कि वो जो सिग्नलिंग का मेथड होता है ना, कि मान लो कि मेरा डेटा यहाँ से जा रहा है, ठीक है, तो वो जो बिट्स में ट्रांस कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, वो जो बिट्स में कन्वर्ट हो रहा है या फिर बाइनरी नंबर्स में कन्वर्ट हो रहा है, वो किस तरह से कन्वर्ट होगा वो हमारा इस प्रोसेस में होता है, ठीक है। तो इसके दो मेथड्स होते हैं, ठीक है, एक होता है एनआरजेड और एक होता है मैनचेस्टर encoding, ठीक है। एनआरजेड क्या होता है, इसका मैंने विकीपीडिया का नीचे में एक फोटो लगा रखा है। टेलीकम्युनिकेशन में NRZ non return to zero होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि पॉजिटिव वोल्टेज, जैसा मैंने आप लोगों को बताया, हायर वोल्टेज और लोअर वोल्टेज का सारा खेल होता है। अगर वोल्टेज पॉजिटिव होता है तो हम लोगों का वन लिया जाता है, अगर वोल्टेज नेगेटिव होता है तो हमारा जीरो लिया जाता है, ठीक है। जैसे मैं आप लोगों को एग्जांपल देता हूँ, अगर हम लोग अगर हम अगर हम लोग वोल्टेज को ट्रांसमिट कर रहे हैं over the medium, square waves के फॉर्म में होता है, ठीक है, इसको स्क्वायर वेव्स बोलते हैं। अगर आप लोग नहीं भी जानते हो तो आप लोग इतना समझ लो कि सिग्नलिंग होता है, हम लोग किसी भी सिग्नल को और जीरोज और वंस के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, तो जिस तरह से भेजते हैं कन्वर्जन जो होता है वही सिग्नलिंग का प्रोसेस होता है, ठीक है। अगर आप लोग को नहीं पता, एग्जैक्टली नहीं पता तो ठीक है ना, जीरो इसमें क्या होता है, स्क्वायर वेव्स का यूज होता है। जिन लोगों को पता है, जिन लोगों को थोड़ा फिजिक्स में पढ़ा है, लॉजिक गेट्स ये सब, उन लोगों के लिए बताता हूँ। इसमें स्क्वायर वेव्स होते हैं, जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा लॉजिक गेट्स में कि डिफरेंट डिफरेंट गेट्स होते हैं, X OR X NOR, NOR gate, OR gate, ये सारे गेट्स होते हैं। तो इसमें क्या होता है हमारा कि जब हमारा जीरो जाता होता है, वन जाता होता है, तो आप लोग उसमें उसमें ना एक ट्रांसफर, वो क्या बोलते हैं, ग्राफ पड़ा होगा, उस ग्राफ में हम लोग स्क्वायर वेव्स बनाते हैं, ठीक है। जैसा कि हमारा यहाँ पिछले वाले पेज में था, ये जो है यहाँ पे स्क्वायर वेव्स है, ठीक है, जो आपको पिक्चर दिख रहा है ये स्क्वायर वेव्स इनको बोलते हैं। ये रिप्रेजेंट करते हैं कि हमारा किस तरह से हमारा वोल्टेज हाई और लो पीक पीक वैल्यू और लो वैल्यू पे जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा एनआरजेड टेक्नोलॉजी यूज किया जाता है हमारा आ, इसी नेगेटिव वोल्टेज और हायर वोल्टेज को, नेगेटिव वोल्टेज को रेस्ट कंडीशन दे देता है और जीरो दे देता है वैल्यू, और पॉजिटिव वोल्टेज को वन वैल्यू दे देता है, और यहाँ से हम लोग का वन और जीरो कन्वर्जन स्टार्ट होता है, ठीक है। ये सिग्नलिंग होता है। अब हम लोग इस वोल्टेज में कन्वर्ट कैसे होता होगा, अगर मैं कोई वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं अगर वॉइस मैंने कुछ रिकॉर्ड मैं वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो ये जो सिग्नलिंग हो रहा है, ये इलेक्ट्रिकल इस वायर इस वायर के थ्रू जो जा रहा है, तो इस वायर में इनकोड कैसे होता होगा, ठीक है, उसको बोलते हैं मॉड्यूलेशन, ठीक है। हम लोग इसके बारे में जानेंगे अभी, उसको बोलते हैं मॉड्यूलेशन, ठीक है। इससे पहले हम सिंक्रोनाइजेशन जान लेते हैं, ठीक है। तो सिंक्रोनाइजेशन में क्या होता है कि ये जो सेंडर्स और रिसीवर्स सेम टाइम पे डेटा और सेम फॉर्म में डेटा जाए, इसको इंश्योर करना पड़ता है। जैसे मान, जैसे मैंने पहले ही बताया था, हम लोग जब पढ़ा था, आ, हम लोग का हिस्ट्री जब हम लोग पढ़ रहे थे, तो मैंने जब बताया पैकेट स्विचिंग थ्योरी तो बोला था मैंने पहला पैकेट पहले जाना चाहिए। अगर एक भी पैकेट इधर का उधर हुआ तो हमारा पूरा डेटा करप्ट हो सकता है या फिर डेटा पूरा बदल सकता है, ठीक है। तो ये जो हमारा होता है सिंक्रोनाइजेशन के हेल्प से हम लोग का बदल लिया जाता है, ताकि हमारा सेम डेटा सेम पॉइंट पे सेम डेटा जाए। उस वक्त आप लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आया होगा या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन उस वक्त आप लोगों के दिमाग में आना चाहिए था क्वेश्चन कि ये कैसे होता होगा। अगर मैं जीरो और वन भेज रहा हूँ तो आगे पीछे क्यों नहीं जा पाता है, ठीक है। इसमें यूज होता है क्लॉक रिकवरी मेथड, ठीक है। हर एक बाइनरी नंबर को ना एक टाइम भी असाइन किया जाता है कि हाँ इस ये पहले का है और एक बाद का है, ठीक है। समझो कि समझो कि मैं एक टाइम स्टैम्प उसके अंदर अटैच कर दिया मैंने, ठीक है। तो जैसे ही रिसीवर के पास अगर कोई पहले कोई बाइनरी पहुंच भी जाता है ना, तो वो उसको मैनेज कर लेता है, एडजस्ट कर लेता है उस हिसाब से, ठीक है, कि नहीं पहले अभी इसको इन नहीं होने देना है, इसके बाद वाला बाइनरी ये नहीं है, ठीक है, या फिर मैनेज कर लेता है। तो इसमें हम लोग समझो कि हम लोग उसके साथ टाइम का भी डेटा जो है अटैच कर देते हैं बाइनरी के साथ ही, इसमें सिंक्रोनाइजेशन का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, ताकि स्टार्टिंग से ही स्टार्ट हो और एंडिंग पे ही एंड हो, जैसे मैंने भेजा है वैसे ही वहाँ पे इंटरप्रेट हो, नहीं तो पूरा डेटा करप्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, मॉड्यूलेशन डीमॉड्यूलेशन। जैसे मैंने अभी बताया कि कन्वर्ट कैसे होते होंगे सिग्नल्स में। अगर मैं हम लोग जीरोस और वन भेज तो रहे हैं लेकिन कन्वर्जन कैसे होता होगा, ये कन्वर्जन होता है through the method of modulation. जो जिस मेथड से होता है उसको मॉड्यूलेशन बोलते हैं। और फिर जो हमारा आ, तो डिजिटल सिग्नल्स जो होगा, जैसे मान लो कि मैं डिजिटल सिग्नल्स क्या हो गया मेरा, जो हम लोग बोल रहे हैं, जैसे मैं माइक में दे रहा हूँ तो मैं डिजिटल सिग्नल्स दे रहा हूँ, ठीक है। और इसको Transmission मीडियम में कन्वर्ट करने के लिए जो प्रोसेस लगता है, इसको ये वायर्स के थ्रू कैसे जाता होगा, ठीक है। तो ये जो वायर के थ्रू इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल जा रहा होगा, ये जो कन्वर्जन होता है, ठीक है, इसी को बोलते हैं मॉड्यूलेशन, ठीक है। और इसी में जब कन्वर्टिंग एनालॉग से बैक होता है तो डिमॉड्यूलेशन, तो ये सारी चीज़ें Physical Layer में होती रहती हैं, ठीक है। तो हम लोग आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे, जो कि हमारा Transmission मोड। Transmission मोड हमारे तीन तरह के होते हैं कि डेटा कैसे ट्रांसमिट होगा, ठीक है, वो तरीका जो होता है वो तीन तरह का होता है, सिंप्लेक्स, हाफ ड्यूप्लेक्स और फुल ड्यूप्लेक्स। सिंप्लेक्स में क्या होता है ना, यहाँ से डेटा उठा, ठीक है, और यहाँ से जब ट्रांसमिट होता है डेटा तो वो सिर्फ, जैसे मान लो मेरा कंप्यूटर वन है या मेरा कंप्यूटर टू है, ठीक है, कंप्यूटर वन से मेरा मैंने डेटा भेजा कंप्यूटर टू पे, कंप्यूटर टू पर जब मैंने डेटा भेजा तो ये सिर्फ कंप्यूटर वन ही कंप्यूटर टू को भेज सकता है डेटा, कंप्यूटर टू से कभी भी कंप्यूटर वन पे डेटा नहीं आ सकता है, ये फिक्स है। ये होता है हमारा सिंप्लेक्स मेथड, ठीक है। एक सेंडर होगा एक रिसीवर होगा, वो सेंडर रिसीवर फिक्स होंगे, कभी भी रिसीवर सेंडर नहीं बन सकता, ठीक है। सेकेंड मेथड होता है हाफ ड्यूप्लेक्स। हाफ ड्यूप्लेक्स में क्या होता है कि ये और ये दोनों डेटा तो भेज सकते हैं एक दूसरे को, लेकिन सेम टाइम पे नहीं भेज सकते, ठीक है। जैसे मान लो ये जब ये भेज रहा होगा तब ये उसको रुकना ही पड़ेगा, ठीक है।
जैसे मान लो कि मैं कोई ब्लूटूथ से मैं कोई फाइल भेज रहा हूँ, ब्लूटूथ में बेसिकली मैं समझाता हूँ, वो हमारा हाफ ड्यूप्लेक्स होता है। अगर मैं ब्लूटूथ से कोई एक फाइल किसी को भेज रहा हूँ तो एट द सेम टाइम मैं उसी फ़ोन से किसी और को, मतलब मैं कोई रिसीव कर रहा हूँ कोई फाइल को ब्लूटूथ के थ्रू, तो मैं ब्लूटूथ से फिर उस सेम टाइम पे उस फाइल को किसी फाइल फाइल को ब्लूटूथ के थ्रू नहीं भेज सकता, तो वो हमारा हाफ ड्यूप्लेक्स होता है। मैं भेज तो सकता हूँ लेकिन एट द सेम टाइम मैं नहीं भेज सकता, ये हमारा होता है हाफ ड्यूप्लेक्स, ठीक है। सेकेंड में आता है हमारा full duplex, just like WhatsApp chatting. अगर मैं चैट कर रहा हूँ तो हम लोग दोनों आदमी सेम टाइम पे भेज भी सकते हैं, रिसीव भी करता है, सेम टाइम पे सेंडर और रिसीवर दोनों का काम मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा होता है फुल ड्यूप्लेक्स। तो ये हमारा होता है Physical Layers खत्म। एक्चुअल में आप लोग अगर ज़्यादा थोड़ा सा खुद से गूगल सर्च करो, खुद से गूगल सर्च करो, तो आप लोगों को ज़्यादा बेनिफिट बेनिफिशियल होगा। तो और मैं एक, मैं एक बात और मैं कहना चाहूँगा, कमेंट ज़रूर करना, लाइक्स करो मत करो, सब्सक्राइब करो मत करो, कमेंट जरूर करना कि टॉपिक समझ में आया या नहीं, क्योंकि और और कंटेंट कैसा लगा, वीडियो एडिटिंग कैसा लगा, जो भी है, जो भी इशू आए आप लोग कमेंट जरूर करो। मैं इंप्रूव करना चाहता हूँ और ज़्यादा, क्योंकि मुझे पता है मैं वेस्ट नहीं हूँ, तो मैं इंप्रूव और ज़्यादा करना चाहता हूँ। तो that's all today guys, so thanks for watching, मिलते हैं। और जिन लोगों को वीडियो देखना था हमारा ऊपर आई बटन में सबको मिल जाएगा। तो बाय गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।